नमस्कार दोस्तों, Bangur College के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत एवं अभिनंदन। मैं Chenaram Mundaliya, assistant professor Political Science। आज के इस वीडियो में अपन इंडियन पॉलिटी एवं पॉलिटिकल थ्योरीज के एक महत्वपूर्ण टॉपिक दबाव समूह तथा राजनीतिक दल, इनमें इनका क्या अर्थ होता है, साथ ही इनमें क्या समानताएँ हैं, इनके अंदर बीच में प्रमुख अंतर क्या है और साथ ही विभिन्न राज व्यवस्थाओं के अंदर इनका क्या रोल या भूमिका होती है, उसके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं Pressure group and political parties. Political parties लोगों का एक औपचारिक संगठन होता है। ध्यान देना, सर्वप्रथम हम इसका क्या मीन्स यानी क्या अर्थ होता है इसके बारे में देखेंगे। तो पॉलिटिकल जो पार्टीज है ये लोगों का एक औपचारिक संगठन होता है जो समान सिद्धांतों पर विश्वास करते हुए चुनाव के माध्यम से सत्ता में भागीदारी या सत्ता प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। यानी पहली बात तो Political Parties में ये होती है कि इनका जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो औपचारिक होता है। उसके बाद जो लोग इसके सदस्य होते हैं उनका एक निश्चित कार्यक्रम होता है जो सामाजिक आर्थिक हो सकता है या राजनीतिक हो सकता है, उसमें वो सब लोग एकमत होते हैं या सहमत होते हैं। और फिर अंतिम जो इनका लक्ष्य होता है वो होता है चुनाव के माध्यम से सत्ता में भागीदारी या सत्ता प्राप्त करके अपना जो निश्चित जो एजेंडा है अर्थात जो निश्चित कार्यक्रम है उसको लागू करने का प्रयास करते हैं। उसके बाद है Pressure Group यानी दबाव समूह। ये भी औपचारिक रूप से संगठित होते हैं और ऐसे समूह या ग्रुप होते हैं जो एक समान हित यानी उनका जो कॉमन जो इंटरेस्ट होता है वो समान होता है और या उद्देश्यों के आधार पर गठित होते हैं तथा अपने हितों की पूर्ति या संवर्धन के लिए सरकार पर दबाव डालकर उसे प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। ये कहने का मतलब है कि Political Parties की तरह Pressure Group भी एक औपचारिक समूह होता है, यानी औपचारिक रूप से संगठित होगा और इस समूह के जो लोग होंगे उनका समान हित होगा, उनका समान उद्देश्य होगा और वो अपने हित या उद्देश्य की पूर्ति के लिए सरकार पर प्रेशर डालते हैं और उसे प्रभावित करते हैं ताकि उनके हितों की पूर्ति की जा सके। तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात देखने की यह है कि हम पॉलिटिकल सिस्टम में कोई भी व्यवस्था हो उसमें तीन बात देखते हैं। पहले होता है हित समूह, उसके बाद में होता है दबाव समूह और उसके बाद होता है Political Parties या राजनीतिक दल। तो इस तरह से दबाव समूह क्या करता है कि केवल अपने हितों की पूर्ति के लिए सरकार को प्रभावित करने का प्रयास करता है और जब यही चुनाव के माध्यम से शासन सत्ता में भागीदारी चाहता है तो Political Parties में तब्दील हो जाता है। दबाव समूह एवं राजनीतिक दल में क्या समानताएँ होती है, ये देखने, देखेंगे अपन पहली बार। दबाव समूह में जो हमने उपयुक्त परिभाषा देखी उसमें तीन तत्व मुख्यतः उभर कर सामने आते हैं। नंबर वन है कि दबाव समूह का संगठन होता है वो औपचारिक होता है, साथ ही सदस्य सामान्य अभिवृत्ति या साझे हित से, यानी पहले तो इनका संगठन औपचारिक होगा, सेकंड जो हित होगा इन समूह के लोगों का वो साझा अर्थात समान होगा, और नंबर थर्ड में है कि लोक निर्णय प्रक्रिया को प्रभावित करने का या सरकारी नीतियों को प्रभावित करने का कार्य करते हैं। दबाव समूह के यदि उपयुक्त तीनों लक्षणों पर हम नजर डालें तो एक बात स्पष्ट है कि प्रथम दो लक्षण अर्थात औपचारिक संरचना और साझे हित, ये तो Political Parties में भी पाए जाते हैं। तीसरा प्रमुख जो तत्व है वो Political Parties में नहीं पाया जाता। बाकी दोनों जो प्रथम तत्व है संगठित औपचारिक संरचना, सदस्य सामान्य अभिवृत्ति या साझे हितों से संबद्ध, ये दोनों हित जो तत्व है Political Parties में भी पाए जाते हैं। Political Parties की भी अपनी एक स्पष्ट औपचारिक, स्पष्ट एवं औपचारिक संरचना होती है। राजनीतिक दल एक विचारधारा या सामान्य निर्णय प्रक्रिया को नियमित और निर्धारित करने का प्रयास करते हैं। इसके अलावा पॉलिटिकल सिस्टम में Political Parties तथा Pressure Group एक दूसरे से संबंधित भी होते हैं। यानी कई बार आपने देखा होगा कि अमुक दल के साथ में अमुक जो Pressure Group है वो जुड़ा हुआ रहता है, तो इस प्रकार से एक दूसरे से संबंधित भी होते हैं। दबाव समूह एवं Political Parties में पारस्परिक निर्भरता भी होती है। जैसे भारतीय राज्य व्यवस्था में अपन देखें तो Political Parties के जैसे आपके व्यावसायिक जो दबाव समूह है, उसके बाद में आपके जातीय दबाव समूह है, ये अलग अलग जो समूह है वो प्रत्येक Political Parties से जुड़े हुए रहते हैं। तो इस प्रकार से एक दूसरे पर पॉलिटिकल जो पार्टीज होती है उसको Pressure Group जो बना बनाए संगठन का समर्थन मिल जाता है, इसलिए वो उन पर आश्रित हो जाता है। उसके साथ ही अपने हितों की संवृद्धि के लिए या बढ़ाने के लिए वो Pressure Group भी Political Party के साथ में गठबंधन कर लेता है या साझा संबंध स्थापित कर लेता है। अब अपन देखेंगे Pressure Group and Political Parties, इनमें प्रमुख रूप से जो डिफरेंस है या जो अंतर है, जो मेन डिफरेंस है उसको देखने का प्रयास करेंगे। तो Political Parties एवं Pressure Group में उपयुक्त जो हमने समानता है उसके बावजूद इसका अर्थ ये नहीं है कि दोनों एक दूसरे के बिना कार्य नहीं कर सकते। सामान्यतः न तो दबाव समूह राजनीतिक दलों पर निर्भर होते हैं और नहीं Political Parties Pressure Group पर आश्रित होते हैं। दबाव समूह तथा राजनीतिक दल विशेष परिस्थितियों में कभी-कभी स्वतंत्र तथा कभी पारस्परिक विरोध में भी कार्य करते हैं, जिसके आधार पर हम इनमें अंतर सिद्ध करने में कायम होते हैं। कुछ समानताओं तथा वास्तविकताओं के बावजूद Pressure Group और Political Parties में प्रमुख अंतर जो अपन ने डायग्राम के माध्यम से देखा कि इधर Political Parties है, इधर Pressure Group है और इनके बीच में क्या डिफरेंस है, इसके बारे में चित्र प्रदर्शित कर रहे हैं। नंबर वन, Political Parties का मुख्य जो उद्देश्य है, यानी पहला अंतर हम उद्देश्य के आधार पर देखेंगे। पार्टीज जो भी दल होता है वो सत्ता प्राप्त करना चाहता है। इसका कारण है कि Political Parties जो इलेक्शन होते हैं उसमें अपने कैंडिडेट खड़े करते हैं तथा जो पॉलिटिकल अथॉरिटीज यानी जो सत्ता है वो प्राप्त करना चाहते हैं, जबकि Pressure Group का लक्ष्य या उद्देश्य सरकार से कुछ सुविधाएँ प्राप्त करने के लिए उस पर प्रेशर डालना है। ये चुनाव में अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करते। तो पहला अंतर पॉलिटिकल पार्टी जो Pressure Group में उद्देश्य के आधार पर है। Political Parties का उद्देश्य शासन सत्ता प्राप्त करना है, जबकि Pressure Group का उद्देश्य शासन की नीतियों को प्रभावित करके अपने हितों का संवर्धन या वृद्धि करना है। ये अपने उम्मीदवार चुनाव में खड़े नहीं करते। सेकंड है कार्य क्षेत्र के आधार पर। यदि हम देखें तो Pressure Group का कार्य क्षेत्र विशिष्ट और संकीर्ण होता है, जबकि Political Parties का कार्य क्षेत्र विस्तृत और बहुआयामी होता है। यानी जहाँ Pressure Group एक विशेष हित से संबंधित होता है इसलिए विशिष्ट है और उसी हितों की पूर्ति करना चाहते हैं, इसलिए इनकी विचारधारा भी संकीर्ण होगी। लेकिन Political Parties संपूर्ण देश में भी उसका विस्तार विस्तार हो सकता है और साथ ही बहुआयामी यानी सामाजिक आर्थिक विविध प्रकार के कार्यक्रम हो सकते हैं। इस प्रकार कार्य क्षेत्र में भी इनमें अंतर देखने को मिलता है।
उसके बाद नंबर थर्ड में जब अपन देखते हैं तो सदस्यता के आधार पर अंतर। सदस्यता के आधार पर हम देखते हैं कि दबाव समूह की सदस्यता परस्पर व्यापी होती है, अर्थात एक व्यक्ति एक साथ एक से अधिक दबाव समूह का सदस्य हो सकता है, जबकि कोई भी व्यक्ति एक साथ दो Political Parties का सदस्य नहीं हो सकता। तो दबाव समूह की सदस्यता सर्वव्यापी होती है, जबकि पॉलिटिकल पार्टी की सदस्यता सीमित होती है, अर्थात आप एक समय में एक ही पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर या सदस्य रह सकते हैं। उसके बाद number four, pressure group political process का भाग नहीं बनते, बल्कि बाहरी तमाशबीन बने रहते हैं, जबकि Political Parties निर्णय का कार्य करती है, डिसीजन मेकिंग करती है और खुद डिसीजन का कारक भी बनते हैं। इन कहने का मतलब यह है कि जो राजनीतिक प्रक्रिया है उस प्रक्रिया में वो खुद कोई निर्णय प्रक्रिया नहीं करते, क्योंकि जो सत्ता में जाएंगे निर्णय उन्हें करना है, तो डिसीजन मेकिंग में Political Parties भाग लेती है। Pressure Group बाहर से तमाशबीन यानी केवल और केवल देखते रहते हैं कि हमारा हित का, हित की पूर्ति हुई या नहीं हुई, नहीं हुई तो सरकार को फिर प्रभावित करने का प्रयास करते हैं, लेकिन पॉलिटिकल प्रोसेस में उनका कोई रोल नहीं होता है। नंबर फाइव, Political Parties में आइडियोलॉजी अर्थात विचारधारा का अत्यधिक महत्व होता है। किसी भी जो पार्टीज होती है उसमें शामिल होने के लिए लोगों को निश्चित सिद्धांतों एवं विचारधारा पर सहमत होना पड़ता है, जबकि Pressure Group में विभिन्न विचारधाराओं वाले ये जो अनेक विचारधारा मानने वाले व्यक्ति हैं वो भी उसमें सम्मिलित हो सकते हैं। यानी कहने का मतलब है कि विचारधारा के आधार पर यदि अंतर किया जाए तो पॉलिटिकल पार्टी की एक निश्चित विचारधारा होती है, जबकि दबाव समूह के अंदर ये बात लागू नहीं होती। विभिन्न विचारधारा विचारों को या विचारधाराओं को रखने वाला व्यक्ति एक साथ विभिन्न समूह का सदस्य बन सकता है। नंबर सिक्स है, Pressure Group का निर्माण समुदाय बनाने की स्वतंत्रता पर निर्भर करता है। इसलिए जिन देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं है वहाँ ये जो सोसाइटी बनाने का जो अधिकार होता है वो सीमित होता है, जिस कारण वहाँ उनकी संख्या कम और उनका प्रभाव भी कम होता है। परंतु जिन देशों में डेमोक्रेसी की जो सिस्टम है उन देशों में Pressure Group की संख्या अधिक होती है और इनका प्रभाव भी ज़्यादा होता है। साथ ही जो Political Parties है इनकी भी स्वतंत्रता और प्रभाव उन्हीं देशों में होती है जहाँ डेमोक्रेसी होती है। अन्यथा तानाशाही शासन व्यवस्था में एक तानाशाह का दल होता है। इसी प्रकार से कम्युनिस्ट विचारधारा में केवल कम्युनिस्ट पार्टी का ही रोल होता है, बाकी दलों की कोई भूमिका नहीं होती है। इस प्रकार से डेमोक्रेसी के अंदर ही दबाव समूह वैसे सभी प्रकार की व्यवस्थाओं में पाए जाते हैं, लेकिन डेमोक्रेसी में इनका प्रभाव व्यापी होगा। और इसी प्रकार से Political Parties भी डेमोक्रेसी यानी जहाँ जिन देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था है वहाँ पर उसका जीवन आधार होते हैं ये दोनों तत्व है।
Political Parties भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए जीवन आधार प्राण तुल्य है। संक्षेप में या अंत में हम निष्कर्ष रूप से कह सकते हैं कि जिन सिस्टम में पॉलिटिकल जो पार्टीज है वो कमज़ोर होते हैं, वहाँ Pressure Group संगठित और सबल अर्थात शक्तिशाली होंगे, और जिन देशों में Political Parties ज़्यादा सबल होगी वहाँ Pressure Group कमज़ोर स्थिति में होंगे। तो इस प्रकार से Political Parties और Pressure Group में हमने समानताएँ देखी, उसके बाद में इनमें डिफरेंस भी देखा। फिर भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए इन दोनों का ही अस्तित्व जरूरी है और लोकतांत्रिक देशों में दोनों एक दूसरे पर परस्पर निर्भर भी होते हैं और दोनों ही शासन व्यवस्था और सिस्टम को सुचारू संचालन के लिए इन दोनों का ही अस्तित्व आवश्यक है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के लिए जहाँ Political Parties प्राण तुल्य, तेल तुल्य जो भी कहा जाए वो है, तो Pressure Group भी सरकार की जो तानाशाही प्रवृत्ति है उसको नियंत्रित करने के लिए ज़रूरी है, जनहितों की पूर्ति के लिए ज़रूरी है। इस प्रकार दोनों में समानताएँ असमानताएँ दोनों ही दृष्टिगोचर होती है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।